असलाम अलेकुम फ्रेंट कैसे हैं आप सब लोग आज में लेकर आई हूँ इटैलियन डिश वाइट सॉस पास्ता चिकन वाइट सॉस पास्ता और इसको बनाने के लिए हमने बहुत से तैयारिये करके रखी हैं बहुत ही डिलीशेस होता है आप अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करिए और बैल आइकन को प्रेस करिए जिससे आप लोगों को मैं नए नए वीडियो की नए रोटिफिकेशन मिले और आप मेरी सारी वीडियो देख सकें चलिए हम इसको बनाना स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम एक पै तो यह में पूरा पास्ता पैकेट इसमें टाल दूँगी और इसके बाद में इसको इस तरह से बॉइल कर लोगी यह देखिए हमारा पास्ता इस तरह से रेडियो हो जाएगा बस हमें इतना कुप करना है अब हम गैस की फिलम बन कर देंगे अब पास्ता को निकालके जाल और हम एक पैन लेंगे इसमें हमने कुकिंग ओल डाला है तीन चमच तीन से चार चमच अब हम इसमें दो चमच जिंजर गालिक छॉप के हवा डाल देंगे और अच्छे से इनको भूल लेंगे जब इनके एक कशान जो होती हलकी सी वो निकल जाएगी तब हम इसमें चिकन दालेंगे, हमने 500 gram चिकल लिए है जिसको हमने अच्छे से दो के छोटी-छोटी की उसमें बना लिया था बोल इस चिकन है और इसको हम अच्छे से भूल लेंगे लिए तकी चिकन का कलर चेंज होने लगा है अब हम इसमें नमक डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे पास्ता व चेमच ब्लैक पेपर ढलेंगे और साथ में कुछ वेजटेबल्स ड़ीरी अपको पसंद और सब्सक्राइब नहीं कर सकते के अब हम सब्स्क्राइब इसको आध नकालके रख देंगे अब हमने एक कराई में तीन चमच बटर लिए है और जितना हम बटर लेंगे यह रहे मैदा भी लेना है इसका रेशियो हमें बिल्कुल पर्फेक्ट रखना है तभी हमारा पाइट सॉस अच्छी बनेगी अब पटर को हमने अच्छी से मेल्ड कर लिया है अब हम तीन जमच मैदा इसमें एड़ करके इसको अच्छी से मैदे को भून लेंगे मैदे की जो कचान है वह हमें निकाल लेनी है बिल्कुल जब इसमें अच्छी से अरोमा आनी लगे की भूनी भी तब हम इसमें मिल्क को एड़ करेंगे तोड़ा तोड़ा करके हम इसमें मिल्क डालना है एक साथ नहीं डालना है वरना इसमें लंस पढ़ने लगेंगे कम से काम हमने इसमें आधा लिटर मिल्क डाला है क्योंकि हमें इसके अच्छी सॉस बनानी है तो इसमें हमने आधा लिटर के आसपास धूद डाल दिया है थोड़ा थोड़ा करके डाला है जिससे लंग्स भी नी पढ़ेंगा और हमारा अच्छी से सॉस भी बनेगा इस तरह स हमने औरग्यनО डाला है इसमें दुदा सा नमक ढालेंगे नमक भाता भी डाले था था यहता था भी जल सक भी आपकर केद दो अच्छा सा इसका ट्रक्षर बनके रेडी हो चुका है अब हम इसमें वेजटेबल्स और चिकन जो हमने बना के रखा है रेडी करके और हम इसमें मिक्स कर लेंगे इस तरह से अच्छे सामने एसको समिक्स कर लेना है इसके बाद हम इसमें जो हमने पास्ता बॉाइल करके छान के रखता था उसको हम इसमें डाल देंगे और टालने के बाद इसे हम अच्छे से हलके आतों से मिक्स कर लेंगे और इसके बाद हमारा पास्ता बनके रेडी हो जाता है बहुत इजी है बहुत ही जल्दी बन जाता है बस थोड़ा सा में इसके ध्यान देने की जरूरत है और कुछ भी नहीं करना है आप इस तरह से बनाएंगे अपने घर में बहुत आसानी से बन जाएगा यह देखे कितना अच्छा मेरा बाइट सास पास्ता बनके रेडी होगा है बहुत जल्दी बन जाता है घर में बच्चों को बड़ों को सबको बहुत पसंद आएगा यह देखे मैं आपको सार्व करके दिखा रहेंगे बहुत ही टेस्टी अपर डिलिशेस मेरा पास्ता बनके रेडी होगा है खाने में बहुत ही अच्छा होता है आप इस तरह से अपने गर में जरूर बनाएगा आपके गर में बच्चों को बड़ों को सबको बहुत पसंद आएगा आप लोगों को मेरी रेसिपी कैसे लगती है कमेंट में मुझे जरूर बताएगा मेरी वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा मिलती हूँ मैं आपसे अपनी नई वीडियो में नई रेसिपिके साथ तब तक के लिए आप अपना खयाल लखिएगा अल्लाह अफिस बाई